हेलो भाई, मेरा नाम है कार्तिक और आज की इस वीडियो में भाई हम बात करने वाले हैं इस TATA Indica eV2 के पाँच negatives के बारे में, जो मुझे पर्सनली लगते हैं। अब वैसे तो ये गाड़ी इतनी चलती नहीं है, पर मुझे जो पर्सनली पाँच negatives इस गाड़ी के लगते हैं ना, वो मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर। तो उम्मीद है आप लोगों को अच्छी लगेगी वीडियो। तो चलिए शुरू करते हैं भाई, जो इसके मुझे पाँच negatives लगते हैं ना, सबसे पहली चीज़ तो भाई आप देख लो, ये देखो भाई, इसका इंटीरियर देखो भाई, इसका इंटीरियर मुझे यार इतना बिल्कुल पसंद नहीं आता है यार। मतलब ठीक है भाई उस टाइम के हिसाब से, 2011 के हिसाब से, लेकिन यार 2011 में और भी गाड़ियाँ आती थी, लेकिन उस हिसाब से भाई इसका इंटीरियर इतना कुछ खास नहीं है भाई। जो मतलब एक मज़ा आता है ना, वो नहीं है इस इंटीरियर में देख के यार, मतलब अच्छा नहीं लगता ये इंटीरियर बिल्कुल भी। इसका स्टेयरिंग देखो, कोई ट्रक के स्टेयरिंग जैसा लगता है, ये किसी कार का स्टेयरिंग लगता ही नहीं है भाई बिल्कुल। तो ये भाई मैं negatives बता रहा हूँ। तो ये था भाई पहला नेगेटिव। अभी दूसरे नेगेटिव की तरफ चले अपन, तो दूसरा नेगेटिव इसका है भाई ये पावर विंडोज़। अभी देखो इसमें दो पावर विंडोज़ ही दे रखी है आगे की भाई, पीछे की पावर विंडोज़ है ही नहीं। पीछे अपने को भाई घुमा के ही नीचे करनी पड़ती है, तो ये चीज़ भी मुझे कुछ खास पसंद नहीं है। तो भाई अगर बात करें इसके तीसरे नेगेटिव की, जो तीसरा नेगेटिव है वो इंटीरियर से रिलेटेड ही है, लेकिन भाई मुझे लगता है नेगेटिव, इसलिए मैं आपको लोगों को बता रहा हूँ। तो भाई आप ये जहाँ पूरा ये देख रहे हो ना, ये पैनल भाई, चलो आर्म रेस्ट की तो मैं उम्मीद करता भी नहीं, उस टाइम पे कहाँ आर्म रेस्ट दे देते यार, चलो उसकी तो मैं कर भी नहीं रहा उम्मीद, है ना। पर जो मैं यहाँ पे उम्मीद कर रहा हूँ ना, वो यार कुछ भी फ़ोन रखने के लिए या कुछ भी सामान रखने के लिए स्पेस नहीं है। अभी आप ये देख सकते हो, ये भी भाई कुछ स्पेस नहीं है, इसमें कुछ नहीं आता भाई, यहाँ पे कुछ भी नहीं रख सकते। बाकी यहाँ पे देखो भाई कोई सी भी जगह नहीं है जहाँ पे अपन फ़ोन रख सके या कुछ सामान रख सके, कुछ भी नहीं रख सकते इधर, ना कप होल्डर है ना कुछ भी नहीं है। और बाकी भाई इसी से ही रिलेटेड एक और नेगेटिव की बात करें तो भाई ये देखो, इधर भाई बोतल होल्डर भी नहीं आता। ये इतनी पतली सी जगह दे रखी है भाई, इसमें कोई बोतल होल्डर कुछ, मतलब बॉटल क्या है इसमें तो पैकेट्स होते हैं ना, वो ही मार सकते हैं। अभी उसमें जो पड़ा था उसको इग्नोर करना। बाकी इस, ये देखो उस साइड भी वैसा ही है, इस साइड भी कोई बोतल होल्डर कुछ नहीं है भाई। बात करें अगर इसके चौथे नेगेटिव की, तो चौथा नेगेटिव है भाई इसका ये स्पीकर। ये देखो भाई इसके अंदर आते हैं सिर्फ दो स्पीकर, सिर्फ दो स्पीकर आते हैं, पीछे भी कोई स्पीकर नहीं है। यहाँ पे देखो कुछ भी नहीं है, पीछे भी स्पीकर नहीं आते, इसमें सिर्फ दो स्पीकर आते हैं। और उनका भी यार मतलब ठीक है, इतनी भी कुछ बढ़िया आवाज़ नहीं आती यार, ठीक ठाक आवाज़ आती है, जिस जो भी मतलब फट जाती है यार आवाज़ भी, मतलब स्पीकर भी कोई इतने अच्छे क्वालिटी के नहीं है ये, ठीक बिल्कुल मतलब काम चला हुआ है यार, है ना। बाकी इसका इंफोटेनमेंट है जो भी मतलब ज़्यादा ढंग से चलता नहीं है, ठीक ठाक ही है। ये ऑक्स केबल ही है एक हमारा सहारा जो काम दे देती है, नहीं तो भाई कुछ ये किसी काम का नहीं है, ये किसी काम का नहीं है। अगर इसमें ये ऑक्स केबल नहीं हो ना तो ये किसी काम का नहीं है, इसमें एफएम भी नहीं चलता ढंग से। तो ये था भाई इसका फोर्थ नेगेटिव।
भाई अगर अपन इसके फिफ्थ नेगेटिव की बात करें तो भाई इसका फिफ्थ नेगेटिव है कि ये जब भाई अगर 100 या 100 से ऊपर की स्पीड पे चले गई ना अगर ये मतलब वैसे तो बहुत मुश्किल है इसका जाना, लेकिन अगर ये चले गई तो भाई ये मान लो संभाल नहीं सकते इसको, बहुत मुश्किल हो जाता है इसको संभालना। इसको अगर सौ के नीचे नीचे चलाए ना तो एकदम परफेक्ट चलती है अपने हाथ में कंट्रोल में, लेकिन सौ या उससे ऊपर गई तो भाई कंट्रोल करना मुश्किल हो जाता है इस गाड़ी को यार मतलब डर लगने लग जाता है बहुत भयंकर। वैसे इसमें कुछ सेफ्टी का कुछ है ही नहीं यार 2011 गाड़ी कोई सेफ्टी रिलेटेड कुछ नहीं है इसमें तो डर तो वैसे ही लगता है और भाई और फिर ऐसी अनकंट्रोलेबल हो जाती है तो हम इसको भाई सौ से नीचे ही चलाते हैं जब भी चलाते हैं, सौ से ऊपर कभी नहीं लेके जाते। तो ये थी भाई इसकी फिफ्थ नेगेटिव। और भाई बात करें अगर इसके छठे नेगेटिव की, यानी सिक्स्थ नेगेटिव की बात करें तो भाई वो है इसके हेडलाइट्स। हेडलाइट्स भाई इसके इतने मतलब चाहे उसको हाई बीम पे कर लो चाहे उसको लो बीम पे कर लो, कोई मतलब ही नहीं है भाई। मतलब ऐसे खुला एरिया है, अंधेरा है, तब तो फिर भी तब तो कोई सी भी लाइट दिखती है, लेकिन भाई अगर तुम इसको लेके हाईवे पे चले गए या सामने से कोई हाई बीम पे आ रहा है तुम्हें कुछ नहीं दिखेगा भाई आगे क्या है कोई क्या नहीं है, मतलब अंदाजे से गाड़ी चलती है फुल, कुछ नहीं दिखता भाई आगे कुछ भी। तो ये था भाई इसका सिक्स्थ नेगेटिव। तो यही थे भाई कुछ छह नेगेटिव जो मैं मतलब आज तक फील कर पाया हूँ, काफ़ी सालों से इस गाड़ी को चला रहा हूँ। तो यार यही छह नेगेटिव्स मुझे मेजर लगते हैं कि हाँ भाई ये छह नेगेटिव है जो मतलब नहीं होने चाहिए थे गाड़ी में, लेकिन है।
उम्मीद है भाई आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी, तो पसंद आई तो लाइक कर देना। Thank you so much.